Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logicpathshala. आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे टेंथ ऑफ January के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस। फ्रेंड्स, इस वीडियो का जो Pdf है वो आप लोग को Telegram group से मिल जाएगा, logicpathshala16, जिसका लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को शुरू करते हैं एक मोटिवेशन कोट से। Success is the sum of small efforts repeated day in and day out. देखिए, सक्सेस जो होता है ना, आपके छोटे-छोटे एफर्ट्स का ही सम होता है, जो कि आप रोज़ रिपीट करते हैं day in and day out. तो जब आप छोटे-छोटे स्टेप्स लेंगे, छोटे-छोटे एफर्ट्स करेंगे, उसमें आप आगे बढ़ते रहेंगे, तो आप एक ना एक दिन अपनी मंजिल तक भी ज़रूर पहुंचेंगे। तो रोज़ आपको देखिए फ्रेंड्स, अपनी लाइफ में आगे बढ़ना है और कुछ ना कुछ सीखते जाना है। यही जो है सक्सेस का एक छोटा सा मंत्र है। तो फ्रेंड्स चलिए अब बात कर लेते हैं आज के इम्पोर्टेंट डे से। तो आज है फ्रेंड 10 January, जो कि इम्पोर्टेंट डे होता है आज वर्ल्ड हिंदी डे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डे है, बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछते हैं। वर्ल्ड हिंदी डे, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? 10 January को। 10 January को क्यों मनाते हैं? क्योंकि इस दिन पहला वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज किया गया था नागपुर शहर में 10 January 1975 को। तो इसी की एनिवर्सरी को चिन्हित करता है ये दिन वर्ल्ड हिंदी डे। इस बार वर्ल्ड हिंदी डे की थीम याद रखना है, जो कि है Hindi bridging traditional knowledge and artificial intelligence. सबसे पहली बार देखिए जो वर्ल्ड हिंदी डे था वो कब मनाया गया था, ये याद रखिएगा 2006 में सबसे पहली बार वर्ल्ड हिंदी डे सेलिब्रेट किया था by the prime minister doctor Manmohan Singh. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि पहला वर्ल्ड हिंदी डे कब सेलिब्रेट किया गया था, 2006 में। मेन इसका उद्देश्य क्या है कि हिंदी को अक्रॉस the world जो है उसे प्रमोट करना, यानी पूरे विश्व भर में हिंदी को प्रमोट करना ही इस दिन को मनाने का मेन उद्देश्य है। हिंदी जो है तीसरी मोस्ट स्पोकन लैंग्वेज है पूरे वर्ल्ड में, जो सबसे ज़्यादा बोली जाती है उसमें तीसरे नंबर पे आती है हिंदी लैंग्वेज। अच्छा, ये तो वर्ल्ड हिंदी डे की बात हुई थी। अगर हम इंडिया में बात करते हैं कि हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो ये भी इम्पॉर्टेंट है। जो हिंदी दिवस है इंडिया में, ये मनाया जाता है फोर्टीन्थ सितंबर को। तो दोनों क्लियर हो गए। वर्ल्ड हिंदी डे अगर पूछेंगे तो आपका आंसर होगा टेंथ ऑफ January, लेकिन अगर पूछें हिंदी दिवस तो क्या होगा आपका आंसर फोर्टीन्थ सितंबर, मतलब इंडिया में इसको मनाते हैं फोर्टीन्थ सितंबर को।
चलिए अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन फर्स्ट से। पहला क्वेश्चन है, Bangladesh prime minister Sheikh Hasina has been re-elected for the fifth term. What is the name of Sheikh Hasina's party? तो बांग्लादेश के प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना, जो कि पांचवें कार्यकाल के लिए फिर से देखिए चुनी गई हैं। ये इनकी पार्टी का नाम क्या है? तो इनकी पार्टी कौन सी है? आवामी लीग। तो सिंपल याद रखेंगे कि प्राइम मिनिस्टर बांग्लादेश की फिर से प्राइम मिनिस्टर बन गई हैं शेख हसीना और इनकी पार्टी है आवामी लीग। बांग्लादेश की बात कर लेते हैं तो बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका, करेंसी है टका, प्रेसिडेंट है यहाँ के मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू, प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना। अब देखिए एक इंपॉर्टेंट बात, बांग्लादेश जो है इंडिया की है नेबरिंग कंट्री और बांग्लादेश से ही इंडिया का सबसे बड़ा बॉर्डर शेयर होता है। कौन कौन से स्टेट हैं जो कि बांग्लादेश के साथ में बॉर्डर बनाती हैं? तो देखिए वेस्ट बंगाल सबसे बड़ा बॉर्डर वेस्ट बंगाल का ही लगता है, असम, मेघालय हो गया आपका, त्रिपुरा एंड मिजोरम। एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि वो कौन सा स्टेट है जो तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा है? तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक छोटा सा स्टेट है जो कि है त्रिपुरा, ये तीन तरफ से बांग्लादेश के साथ में घिरा हुआ है। तो ऐसे ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी पूछ लेते हैं, उसके लिए हमें थोड़ा सा मैप याद होना चाहिए। इसी के साथ बात करते हैं न्यूली अपॉइंटेड प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट की, जो अभी नए अपॉइंट हुए हैं। तो देखिए कॉन्गो के अभी प्रेसिडेंट कौन बने हैं दूसरे टर्म के लिए? फेलिक्स शिशेकदी। इजिप्ट के प्रेसिडेंट बने तीसरे टर्म के लिए अब्देल फताह अल सिसी। पोलैंड के प्राइम मिनिस्टर बने हैं डोनाल्ड टस्क। लग्जमबर्गिश के प्राइम मिनिस्टर बने लुइस फ्राइडन। स्पेन के प्राइम मिनिस्टर दोबारा से री इलेक्ट हुए हैं पेड्रो सांचेज। और स्लोवाकिया के प्राइम मिनिस्टर कौन बने चौथे टाइम के लिए? Robert Fico. नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है how many Rajya Sabha members are set to retire in 2024? तो 2024 में कितने राज्यसभा सदस्य जो हैं वो रिटायर होने वाले हैं? तो 68 जो है राज्यसभा के मेंबर्स जो है रिटायर होने वाले हैं। राज्यसभा जो है ना फ्रेंड्स, इनके मेंबर्स का जो टेन्योर होता है वो सिक्स इयर्स का होता है ना। एस और लोकसभा की बात करेंगे तो आप याद रखेंगे पाँच साल के लिए। तो अभी 2024 में 68 राज्यसभा के मेंबर्स जो हैं वो रिटायर होने वाले हैं।
68 राज्यसभा मेंबर्स में से 9 यूनियन मिनिस्टर्स भी इंक्लूड हैं जिनका टेन्योर इस ईयर ही कंप्लीट हो रहा है, जिनमें है railway minister Ashwini Vaishnaw, education minister Dharmendra Pradhan, environment minister Bhupendra Yadav, health minister Mansukh Mandaviya and former prime minister Manmohan Singh will complete their tenure in April. तो अप्रैल में जो है इनका टेन्योर कंप्लीट हो रहा है। तो जब देखिए रिटायर हो जाएंगे तो इनकी जगह पर और भी मिनिस्टर्स अपॉइंट होंगे, तो आपके कैबिनेट मिनिस्टर्स भी चेंज होंगे, तो हम उसको भी जब न्यूली अपॉइंट होंगे वहाँ पे हम उनको कवर अप ज़रूर करेंगे। तो अभी याद रखिएगा कि 2024 में अगर टोटल बात करें 68 जो है राज्यसभा के मेंबर्स जो हैं वो रिटायर होने वाले हैं। फ्रेंड्स, थोड़ा सा बात अगर करें राज्यसभा के बारे में, देखिए राज्यसभा जो है ना इसे डिफाइन किया जाता है, मतलब इसे पार्लियामेंट का अपर हाउस की तरह इसको डिफाइन किया जाता है। और फ्रेंड्स वैसे राज्यसभा के जो मेंबर्स होते हैं ना उनका कोई टेन्योर पीरियड नहीं होता है, because it's is a permanent house of parliament, इसको डिसॉल्व भी नहीं किया जा सकता। और हर एक दो साल में, हर एक दो साल में जो 1/3 राज्यसभा के मेंबर्स होते हैं वो रिटायर होते हैं, ठीक है। तो कोई वैसे इसका परमानेंट आप कह सकते हैं कि कोई इसका परमानेंट टेन्योर पीरियड नहीं होता है, अ, मेंबर्स का। और राज्यसभा से रिलेटेड अगर हम बात करते हैं कौन सा आर्टिकल है, तो ये ज़रूर याद रखिएगा आर्टिकल नंबर 80 जो है इसमें वर्णन है। और अगर लोकसभा की बात करेंगे तो वो कौन सा आर्टिकल में है, आर्टिकल 81 में, ठीक है। लोकसभा जो है इसको लोअर हाउस कहा जाता है पार्लियामेंट का। तो इस तरह से थोड़े से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनको भी याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा Frank Franz Beckenbauer football player died at the age of 78, he was from which country? Franz Beckenbauer football खिलाड़ी थे ये, जिनका 78 वर्ष की आयु में निधन हो गया। वह किस देश से थे? तो इनकी कंट्री कौन सी थी? जर्मनी। तो एक तो हमें ये याद रखना है कि इनका संबंध कौन से स्पोर्ट्स से था, तो इनका संबंध था फुटबॉल से। सेकंड क्वेश्चन कि कौन से कंट्री से थे ये, तो ये थे जर्मनी से। इन्हें द कैसर के नाम से इनको जाना जाता था। कैसर मीन्स होता है जर्मनी में emperor. He was the part of the team that had won the 1972 European Championship and then the World Cup on home soil. तो 1972 में यूरोपियन चैम्पियनशिप जीती थी और इन्होंने वर्ल्ड कप जीता था, उस टीम का ये पार्ट भी रहे थे, ठीक है। तो उस टाइम टीम का पार्ट भी रहे थे जिनका भी हाल ही में हुआ है निधन।
Next question, which of the following state government will set up a pharma park in the state? कौन सी स्टेट गवर्नमेंट जो है स्टेट में फार्मा पार्क स्थापित करेगी? तो ये करेगी उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट। उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट जो है ये फार्मा जो पार्क है इसे बुंदेलखंड के ललितपुर में जो है इसको सेटअप करेगी। The plan will unfold in two phases. ये प्लान दो फेजेस में आएगा। इनिशियल फोकस किया जाएगा इमीडिएट डेवलपमेंट एफर्ट, जिसमें 300 एकड़ का लैंड जो है वो कवर करेंगे और कुछ विलेजेस को भी आइडेंटिफाई किया गया है, जैसे कि सैदपुर हो गया, इसके अलावा कारुंडा, रामपुर, इस तरह से कुछ विलेजेस को इसके लिए आइडेंटिफाई किया गया है। फ्रेंड्स, यहाँ से बात करते हैं उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश की फॉर्मेशन हुई थी twenty fourth of January 1950 को। कैपिटल है लखनऊ, सीएम है योगी आदित्यनाथ, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। लोकसभा की सीट्स हैं 80, राज्यसभा की सीट्स हैं 31 और यहाँ पे असेंबली सीट्स हैं 403। उत्तर प्रदेश से बात करें कुछ और Current affairs न्यूज़ की, तो देखिए इंडिया का जो पहला वैदिक थीम पार्क है, इस पार्क को खोला गया है यूपी के नोएडा शहर में। इसके अलावा फ्रेंड्स ऑपरेशन कन्विक्शन यहाँ पे शुरू किया गया था और इस ऑपरेशन का मेन पर्पस क्या था, स्टेट में जो क्रिमिनल और माफिया हैं उनसे निपटना। यूपी सरकार ने अपने यहाँ पे जो जेल हैं, प्रिजन्स हैं, उनको नाम क्या दिया था, रिफॉर्म होम्स यानी सुधार गृह। यूपी सरकार ने 2017 से लेके 2021 तक जितने भी ट्रैफिक चालान हैं उनको कैंसिल किया। इसके अलावा यूपी सरकार ने Nand Baba milk mission scheme शुरू करी थी। यूपी सरकार ने एक एल्डर लाइन सर्विस शुरू करी थी, जितने भी होमलेस देखिए जिनके पास घर नहीं है, जो एल्डर्स हैं, उनको शेल्टर देने के लिए। नेक्स्ट क्या देखेंगे, वर्ल्ड का पहला Asian king vulture conservation centre कहाँ पे ओपन किया गया, यूपी स्टेट में। अभी देखिए उत्तर प्रदेश जो है इंडिया की पहली एआई सिटी, कंट्री की पहली एआई सिटी को स्टेबलाइज किए करेगा कौन से शहर में, तो ये एआई सिटी बनेगी लखनऊ शहर में। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को याद रखना फ्रेंड्स यूपी से रिलेटेड। नेक्स्ट बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है, in which of the following state has Ganga Sagar fair started. कौन से स्टेट में गंगा सागर जो मेला है ये शुरू हुआ है? तो ये मेला शुरू हुआ है वेस्ट बंगाल में। और ये जो गंगा सागर मेला है इसको इनॉग्रेट किसने किया है ये भी याद रखना, वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी। ये मेला सेवनटीन्थ जनवरी तक कंटिन्यू रहेगा और जो शाही स्नान है ये फिफ्टींथ और सिक्सटीन्थ जनवरी को रहेगा।
वेस्ट बंगाल की बात करें तो इसकी फॉर्मेशन हुई थी 15 अगस्त 1947 को। कैपिटल है कोलकाता, सीएम है ममता बनर्जी, गवर्नर हैं सीवी आनंद बोस। वेस्ट बंगाल के नेशनल पार्क्स देखिए कौन कौन से हैं, Sundarban, Buxa national park, Gorumara, Jaldapara and Neora valley national park. West Bengal देखिए इन्होंने जो है ऑर्गेनाइज किया, अभी तो देखिए दीदीर सुरक्षा कवच और दीदीर दूत, ये दो प्रोग्राम यहाँ पे शुरू किए गए थे। वेस्ट बंगाल की पियाली बासक, इनका नाम आपको याद होगा, ये फर्स्ट इंडियन वुमेन बनी जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को स्केल किया था विदाउट सप्लीमेंट्री ऑक्सीजन, बिना किसी ऑक्सीजन के। याद रखेंगे। वेस्ट बंगाल ने देखिए अलाउ किया था पॉपी कल्टीवेशन को, तो ये न्यूज़ याद रखिएगा फ्रेंड्स वेस्ट बंगाल से रिलेटेड। नेक्स्ट बात करें, अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as a chairman of the federation of association in Indian tourism and hospitality, short में इसे कहते हैं फेद। सो जो फेद ऑर्गेनाइजेशन है इसके अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो चेयरमैन कौन बने हैं इसके? पुनीत छतवाल। फेद के अभी चेयरमैन अपॉइंट हुए हैं पुनीत छतवाल। पुनीत छतवाल जो है इन्होंने ये नकुल आनंद की जगह पर ये अपॉइंट हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, G Ram Mohan Rao has been appointed as the executive director of which of the following organisations for three years. तो देखिए यहाँ पे नाम आपको दे दिया, ऑर्गेनाइजेशन का नाम पूछा है, तो इस तरह से भी क्वेश्चन पूछने का एक तरीका है। जी मोहन राव जो है उन्हें तीन सालों के लिए किस संगठन का कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है? तो तीन सालों के लिए ये अपॉइंट हुए हैं सेबी के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर। डायरेक्ट भी क्वेश्चन हमसे इस तरह से पूछ सकते हैं कि सेबी के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पद पे कौन अपॉइंट हुए हैं, ऐसे क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। तो आपका आंसर होता जी राम मोहन राव। सेबी पूरा नाम है इसका securities and exchange board of India. इसकी स्थापना हुई थी ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल 1988 में। हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में। चेयरमैन है इसकी माधवी पुरी बुच और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कौन बने हैं? जी राम मोहन राव। सेबी को सेट किया गया, सेटअप किया गया था उदय कोटक कमेटी के द्वारा। अब कुछ और अपॉइंटमेंट्स की बात कर लेते हैं। तो देखिए अभी नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी के एमडी सीईओ बने हैं पी संतोष। कोटक महिंद्रा बैंक के एमडी सीईओ कौन बने? अशोक वासवानी। इन्होंने रिप्लेस किया है दीपक गुप्ता को। सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन बने अरविंद पनगड़िया। इनसे पहले जो फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन था उसके चेयरमैन कौन थे? एन के सिंह। और सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन के ही सेक्रेटरी बने हैं ऋत्विक रंजनम पांडे।
Next question, who has been appointed as the first women director general of police of Maharashtra? Maharashtra की पहली महिला पुलिस महानिदेशक यानी पहली यहाँ पे वुमेन डीजीपी बनी है, कौन अपॉइंट हुई है? तो फ्रेंड्स इस पद पर अपॉइंट हुई है रश्मि शुक्ला। तो Rashmi Shukla first women director general of police बनी है महाराष्ट्र स्टेट में। महाराष्ट्र गवर्नमेंट हैज़ अपॉइंटेड, ये 1988 बैच की देखिए आईपीएस ऑफिसर है रश्मि शुक्ला, और ये इस पोस्ट पर या पहली वुमेन पुलिस ऑफिसर बनी है जो इस पोस्ट पे अपॉइंट हुई हैं। महाराष्ट्र की कैपिटल क्या है? मुंबई है। चीफ मिनिस्टर हैं यहाँ के फ्रेंड्स एकनाथ शिंदे, और यहाँ के गवर्नर कौन है? रमेश बैस। अगला क्वेश्चन है देखिए friends, who has been appointed as a managing director of Nivea India? Nivea India की मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इस पद पर अपॉइंट कौन हुई है? आंसर इज गीतिका मेहता। तो जो गीतिका मेहता है फ्रेंड्स, ये निविया इंडिया जो है इसकी बनी है अभी managing director. Next question, who has been appointed as a secretary of the railway board? Railway board के सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इस पद पर अपॉइंट कौन हुई है? अरुणा नायर। सो अरुणा नायर जो है अभी Railway बोर्ड की बनी है सेक्रेटरी। ये friends Indian railway personnel service की ऑफिसर है 1987 बैच की। और करंट में Railway मिनिस्टर कौन है? तो इनका नाम भी याद रखेंगे, अश्विनी वैष्णव है करंट में Railway मिनिस्टर। अब देखिए यहाँ पे मैंने ना ये कुछ आपको न्यूज़ की तरह रखा है, इसको हमें याद रखना है कि अभी देखिए नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स को रिप्रेजेंट किया है प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी ने राष्ट्रपति भवन में। तो अभी राष्ट्रपति भवन में राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 दिए गए हैं, जिसमें हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होगा मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड। तो डायरेक्ट क्वेश्चन ये एग्जाम में पूछेंगे कि 2023 के लिए मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड किसे दिया गया है? तो इस बार दिया गया है दो प्लेयर्स को, बैडमिंटन प्लेयर हैं चिराग शेट्टी एंड सात्विक साईराज रानकी रेड्डी। तो इन दोनों को मिला है इस बार मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड। वेरी इंपॉर्टेंट, ये नाम ज़रूर याद रखिएगा। मेजर ध्यानचंद जो अवार्ड है ये हाईएस्ट स्पोर्टिंग ऑनर है इंडिया, यानी इंडिया में खेल के, अ, खेल में दिया जाने वाला ये सर्वोच्च सम्मान है। एनुअली ये ministry of youth affairs and sports government of India के द्वारा दिया जाता है।
सबसे पहली बार यह इसकी स्थापना हुई थी 1992 में। पहला अवार्ड था आपका 1991 टू 92। और सबसे पहले विनर कौन रहे इसके, इनका नाम भी याद रखना। फर्स्ट विनर जिन्हें ये अवार्ड मिला है विश्वनाथन आनंद। और करंट वाले कौन हैं? चिराग शेट्टी एंड सात्विक साईराज रानकी रेड्डी। तो ये डायरेक्ट पूछा जाएगा क्वेश्चन, इसलिए मैंने इसको इस तरह से प्रेजेंट किया है, याद रखें। कुछ और देखिए स्पोर्ट्स अवार्ड में, जैसे द्रोणाचार्य जो अवार्ड है, द्रोणाचार्य अवार्ड वैसे कोचेस को दिया जाता है। और अगर बात करते हैं लाइफ टाइम कैटेगरी, तो लाइफ टाइम कैटेगरी में द्रोणाचार्य अवार्ड मिला है गोल्फ के कोच जसकीरत सिंह ग्रेवाल, कबड्डी में बास भस्करन ई, टेबल टेनिस के कोच हैं जयंत कुमार पुशीलाल। इसके अलावा एक और कैटेगरी होती है द्रोणाचार्य अवार्ड में जो कि होती है रेगुलर कैटेगरी। तो रेगुलर कैटेगरी में अवार्ड किसे मिला है? ललित कुमार रेसलिंग से हैं, R B Ramesh chess, Mahavir Prasad Saini para athletics, Shivendra Singh hockey, Ganesh Prabhakar Deorukhkar, इनका संबंध किससे है? मलखम्ब। तो दोनों कैटेगरीज के याद रखें, एक है लाइफ टाइम कैटेगरी और एक होती है रेगुलर कैटेगरी। तो यहाँ पे कंप्लीट हो गए हमारे current affairs के क्वेश्चंस। बात करते हैं Static GK के क्वेश्चंस की। तो पहला क्वेश्चन देखिए, the northern most point of India is known as. India का जो सबसे उत्तरी बिंदु है, जैसे अगर हम डायरेक्शन की बात करते हैं ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, तो सबसे जो नॉर्दर्न नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट है वो कौन सा है? तो ये है इंदिरा कोल। ठीक है, नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट जो है वो जम्मू कश्मीर में लाई करता है, इंदिरा कॉल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सतमाला जो हिल्स हैं वो कौन से स्टेट में लोकेटेड है? तो सतमाला पहाड़ियाँ जो है फ्रेंड्स ये लोकेटेड है महाराष्ट्र स्टेट में। Next question, for cotton cultivation which among the following soil is considered most suitable? So cotton यानी कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी सबसे ज़्यादा सुटेबल मानी जाती है? तो सबसे ज़्यादा सुटेबल होती है ब्लैक सॉइल। ब्लैक सॉइल जो है वो कॉटन कल्टीवेशन के लिए सबसे अच्छी होती है। नेक्स्ट देखिए, which of the following is the highest peak of the Kumaon Himalaya. तो अब देखिए ध्यान से देखिएगा, हिमालयाज की बात किसकी हुई है? कुमाऊं हिमालय। कुमाऊं हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो सबसे ऊंची चोटी है नंदा देवी, और ये लोकेटेड कहाँ पे है? उत्तराखंड स्टेट में।
Next question, which of the following lake is situated on the west coast of India? India का देखिए फ्रेंड्स, अगर हम वेस्ट कोस्ट की बात करें तो इधर है ईस्ट कोस्ट और इधर है वेस्ट कोस्ट। तो इनमें से कौन सी झील है जो कि भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है? तो वो है अष्टमुडी। और अष्टमुडी जो है फ्रेंड्स ये कौन से स्टेट में है? केरला। तो केरला आपको इधर की तरफ स्टेट है और यहाँ पे ही लोकेटेड है अष्टमुडी लेक। तो फ्रेंड्स यहाँ हमारे क्वेश्चन का सिलसिला हो गया है कंप्लीट। बात करते हैं रिवीजन की, तो कल के क्वेश्चंस को रिवाइज कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, which country has officially declared the snow leopard as the national symbol? किसने डिक्लेयर किया है स्नो लेपर्ड को अपना राष्ट्रीय प्रतीक? तो ये किया है किर्गिस्तान ने। नेक्स्ट देखिए, who has etched her name in the annals of music history by setting a new world record for singing in the most languages during a single concert in the UAE? इन्होंने देखिए अभी एक ही कॉन्सर्ट में सबसे अधिक भाषाओं में गाने का नया विश्व रिकॉर्ड बनाया और ये विश्व रिकॉर्ड बनाया है सुचेता सतीश ने। नेक्स्ट देखिए, अयोध्या एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसे नया नाम दिया है Maharshi Valmiki international airport. Next है, union port shipping and waterways minister हैं सर्बानंदा सोनोवाल। इन्होंने पहला inland waterways development council meeting कौन से शहर में इसकी अध्यक्षता करी? तो इस बैठक की अध्यक्षता करी है कोलकाता शहर में। नेक्स्ट है कि एशियन डेवलपमेंट बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कौन अपॉइंट हुए? Answer is Vikas Sheel. Next है हमारा, who won the best director motion picture award at the Golden Globes 2024? So best director motion picture जो अवार्ड है इस कैटेगरी में अवार्ड किसने जीता? क्रिस्टोफर नोलन ने। तो कंप्लीट हो गए हैं फ्रेंड्स हमारे सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। कल आप लोगों से टेस्ट में जो दो क्वेश्चन पूछे थे उनको डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन था देखिए फ्रेंड्स, लेटर्स टू सेल्फ ये बुक थी किसने लिखी? नरेंद्र मोदी जी ने। एंड दूसरा क्वेश्चन था हमारा, किसने साहित्य अकादमी चिल्ड्रन लिटरेचर अवार्ड जीता हिंदी लैंग्वेज में? और हिंदी लैंग्वेज में जो उनकी बुक थी उसका नाम था कौतुक आप। तो इसके लिए देखा साहित्य अकादमी चिल्ड्रंस लिटरेचर अवार्ड जीता सूर्यनाथ सिंह ने। और एक और क्वेश्चन था कि करंट में हमारे अटॉर्नी जनरल कौन है? आर वेंकटरमनी। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आप सभी ने दोनों क्वेश्चंस के आंसर बिल्कुल सही दिए हैं। सो आज के हमारे कमेंट्स देखिए किस किस के हैं, Jahnavi Barman and Liju, thank you both of you. अब बात कर लेते हैं आज के क्वेश्चंस की। तो पहला क्वेश्चन है देखिए, किसने रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेरी प्राइज जीता अपने नोवेल सॉल्ट एंड पेपर के लिए? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको बताइएगा। और दूसरा क्वेश्चन है देखिए, prestigious champions of change award, तो चैंपियंस ऑफ चेंज अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये हैं फ्रेंड्स आज के हमारे दो क्वेश्चन टेस्ट के। इनका आंसर जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में। और इसी के साथ आज का ये इंपॉर्टेंट सेशन कंप्लीट होता है। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल को कुछ भी कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो आप हमें यहाँ से दिल से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो अगले सेशन में फिर आप लोगों से मुलाकात होगी। तब तक till then bye, take care, have a good day. Thank you so much for watching this video.